आज की जो रेसिपी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ना, वो देखते ही आप हंड्रेड परसेंट ट्राई करने वाले हो। अब तक आपने इसे रेस्टोरेंट और ढाबे में ही खाया होगा, आज आप घर पे बनाएंगे मेरा वीडियो देखने के बाद। ना ही तंदूर, ना ही मैदा, ना ही बेकिंग सोडा का यूज़ करेंगे। परफेक्ट पनीर कुलचा फुले फुले बनाएंगे हम। और इसकी जो स्टफिंग है वो खूब सारी डाल के भी ये फटने नहीं वाले हैं और पूरी स्टफिंग अंदर तक फैलने वाली है। पूरी टिप्स के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Hello friends, welcome back to my channel. चलिए पनीर कुलचा बनाने के लिए हम ले लेंगे चार कप गेहूं का आटा। आप इसकी जगह पे मैदा भी यूज़ कर सकते हैं और इसमें थोड़ा सा स्पेस बीच में हम बना देंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट डालते हैं। इसमें हम डालेंगे सबसे पहले वन टेबलस्पून शुगर, नमक डाल दें स्वाद अनुसार। इसके बाद चार टेबलस्पून के करीब दही ले लेंगे, दही फ्रेश होना चाहिए फ्रेंड्स। इसके बाद वन टेबलस्पून हम डालेंगे बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं बेकिंग पाउडर, जो इसको फुला फुला बनाएगा। इसे मिक्स कर लेंगे, दही और बेकिंग पाउडर रिएक्ट होगा और एकदम फ्लफी ये जो मिक्सचर है बीच का वो हो जाएगा, जालीदार हो जाएगा, जो हमारे कुलचे को एकदम सॉफ्ट रखेगा। इसके बाद इसमें दो इंग्रेडिएंट डालेंगे ऐसे जो कुलचे को एकदम लंबे समय तक सॉफ्ट रखेंगे। वो है चार टेबलस्पून दूध, नॉर्मल टेम्परेचर वाला लिया है, और टू टेबलस्पून के करीब तेल डाल देंगे और चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट लगभग हमारे घर पे होते हैं, गेहूं के आटे से बना रहे हैं, इससे अच्छा और क्या चाहिए। अच्छी तरह से सबसे पहले मिक्स कर ले आप हाथों से और उसके बाद हम इसमें पानी डाल के इसका सॉफ्ट सा आटा लगाना है। बहुत ज़्यादा आपको इसको मसलना नहीं है, बस ये देखिए मैंने इसी तरह से सॉफ्ट डो बना लिया है। ये देखिए इसमें क्रैक्स भी आपको नज़र आ रहे होंगे, इसलिए बहुत ज़्यादा मसलना नहीं है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे हम, चिकना कर लेंगे क्योंकि हमने सॉफ्ट डो लगाया है। और इसे अब हम रेस्ट पे रखेंगे, तो इसे कवर कर लूँगी और पंद्रह से बीस मिनट के लिए आप इसे रेस्ट होने दें ताकि बेकिंग पाउडर, दही और सारे इंग्रेडिएंट्स अपना काम कर सके। तब तक हम स्टफिंग बना लेते हैं। तो ऑयल ले लेंगे पैन में, इसमें ग्रीन चिली ऐड कर लेंगे, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप ऐड कर लें। और मैं यहाँ डाल रही हूँ वन टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट, ये देखिए। और इसका कच्चापन जाने तक हम थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। इसके बाद एक ऑनियन को मैंने एकदम स्मॉल चॉप करके इसमें ऐड कर लिया है। अगर आप इसमें से कोई चीज़ नहीं खाते हैं आप स्किप कर सकते हैं, स्टफिंग आप आपके हिसाब से बना सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर लिया है कैप्सिकम, ग्रीन, येलो, रेड तीनों कैप्सिकम ऐड किए हैं। सिर्फ ग्रीन है तो आप ग्रीन भी ऐड कर सकते हैं। और चार टेबलस्पून कैरेट को ग्रेट करके ऐड कर लिया है। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। वेजिटेबल्स आपको जो पसंद है वो ऐड करें, जो नहीं पसंद उसे माइनस कर ले। गरम मसाला डाल देंगे आधा चम्मच, एक चम्मच धनिया का पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, ये आपके हिसाब से आप डाल दें। नमक भी आपके हिसाब से आप डाल दें।
दो चम्मच चाट मसाला ऐड कर ले। भुना जीरा का पाउडर ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। और फ्रेश लेमन जूस डालें, नहीं है तो आमचूर का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पनीर। जी हाँ फ्रेंड्स, दो सौ ग्राम पनीर को ग्रेट करके मैंने ऐड किया है। और इस मिक्सचर को भी पनीर डालने के बाद आपको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस मिक्स होने के बाद आप इसे दो से तीन मिनट ही पकाएँ। फ्रेश कोरिएंडर ऐड कर लिया है फ्रेंड्स। अगर हम ज़्यादा इस स्टफिंग को पकाएंगे तो पनीर हार्ड हो जाएगा, इसे दो से तीन मिनट ही आपको इसको पकाना होगा। और बाद में इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। ठंडा होने के बाद ही आप इसके कुलचे बनाएं। तो यहाँ डो को पंद्रह मिनट हो चुके हैं, एकदम परफेक्ट ये बन चुका है। देखिए एकदम सॉफ्ट हमारा डो बना है। एक पेड़ा ले लेंगे पराठे के साइज़ का, ये देखिए, और इसे आटे में डस्ट कर लेंगे। गेहूं का आटा ही यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ, और इसे बेल लेंगे। अब बेलने के लिए आप एक बात का ज़रूर ध्यान दें, साइड में आप पतला रखें और बीच में मोटा रखें। इस तरह से बड़ी सी एक रोटी बना ले, ये देखिए। और इसमें आप स्टफिंग कितनी भी चाहे भरो, एकदम परफेक्ट बनेंगे ये कुलचे, फटेंगे नहीं फ्रेंड्स, गारंटी है मेरी। तो यहाँ देखिए मैंने एक चौथाई कप के करीब स्टफिंग ऐड कर दी है। और जैसे हम पराठे को सील करते हैं ना, उसी तरह से इसकी पोटली बना लेंगे। और ये देखिए अब आपको क्या करना है, इस तरह से आपको हाथों पे ले लेना है और ये जो एक्स्ट्रा आटा ऊपर निकलता है ना, उसे निकालना नहीं है, उसको धीरे धीरे इस तरह से रोटेट करते हुए अंदर ही ले लेना है। ये देखिए इस तरह से बड़ी सी कचौरी टाइप बन जाएगी और इस तरह से प्रेस करना है ताकि अंदर एयर पॉकेट्स हो वो निकल जाए। एयर पॉकेट्स होंगे तो फिर पराठे फटते हैं फ्रेंड्स, इसलिए ये स्टेप आप ज़रूर करिएगा। ऊपर से सूखा आटा डस्ट कर लिया है और पीछे के साइड से ही आपको बेलना है। हल्के हल्के से बेलिएगा, बहुत ज़्यादा आप जोर नहीं लगाइएगा, तभी भी पराठे या कुलचे फट जाते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, और इसे मीडियम थिक ही बेलिएगा। अब मैंने यहाँ उठा लिया है और यहाँ मैं कलौंजी और सफ़ेद तिल ऐड कर रही हूँ ताकि लुकिंग भी अच्छे आए, टेस्ट भी अच्छा आए। और ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा ऊपर से और रोल कर लेंगे ताकि ये जो कलौंजी है और तिल है वो इसके ऊपर आराम से चिपक जाए, लग जाए। ये देखिए परफेक्ट हमारा जो kulcha है वो रेडी है। चलिए अब ये जो साइड है जहाँ कलौंजी और तिल लगाया है वहाँ आपको पानी अप्लाई करना है। ये देखिए इस तरह से आप पानी अप्लाई करें, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा आपको बस अप्लाई करना है। गरम तवे के ऊपर जहाँ पानी अप्लाई किया है उस साइड आपको नीचे रखना है और फ्लेम मीडियम ही रखिएगा। अब एक साइड जब हो जाए तब आप इसे पलट लीजिएगा। और इसके बाद अब तंदूर तो हमारे पास है नहीं, तो आप ले लें नेट का पैन और इसके ऊपर आप डायरेक्टली कुलचे को सेकें। मीडियम फ्लेम रखिएगा और पैन को आप रोटेट करते रहिएगा ताकि जले नहीं एक साइड से, और एकदम फूले फूले परफेक्ट हमारे जो कुलचे हैं वो बनेंगे। ये देखिए एकदम परफेक्ट। इस तरह से आपको पैन को हिलाना है।
और ये देखिए कितना बढ़िया ये फूला है, ये देख सकते हैं आप। दोनों साइड अच्छी तरह से आप इसको सेके, बीच में आप फ्लेम को लो भी कर सकते हैं इसे थोड़ा ऊपर का लेयर क्रिस्प बनाने के लिए। तो अब मैं फिर से इस कुलचे को ले रही हूँ तवे पर और बटर अप्लाई कर रही हूँ। आप घी भी अप्लाई कर सकते हैं और फ्रेश कोरिएंडर ऊपर से अप्लाई कर ले। इससे क्या होगा, kulcha गर्म होगा ना तो हमारा जो धनिया है वो चिपक जाएगा इस पर। तो देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स, पनीर कुलचा रेस्टोरेंट ढाबे में जो आप खाते थे वो हमारे घर पे बन के रेडी है, वो भी बिना मैदे के, बिना तंदूर के। और स्टफिंग देखिए फ्रेंड्स कितनी सारी हमने डाली है और पूरी एकदम परफेक्टली फैली है अंदर। तो सारे टिप्स फॉलो करें और बनाएं पनीर कुलचा घर पर, वो भी गेहूँ के आटे के साथ। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी? है ना बहुत ही इजी, पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स समझा दिए। अब आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनने वाली है। और आगे कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं इसके लिए भी कमेंट करें। तब तक के लिए friends, like share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.